राजस्थान में अब से कुछ महीनों बाद ही विधानसभा चुनाव होने और दोनों ही प्रमुख पार्टियां अपनी अपनी तैयारी कर रही हैं। आपको बता दें कि राजस्थान की हर सीट का दोनों ही पार्टियों ने सर्वे करना शुरू कर दिया है। इसी कड़ी में बीजेपी ने झोटवाड़ा सीट के लिए सर्वे करना अपना शुरू किया है और उस सिलसिले में हमारे साथ उत्तराखंड से विधायक Raj Kumar Pori जी पधारे हैं। राजकुमार जी, बहुत बहुत स्वागत है जयपुर की इस धरती पर। आज आप यहाँ पर झोटवाड़ा विधानसभा सीट का सर्वे करने आए हैं, क्या कुछ आपको लगा, क्या आपने देखा और क्या अब आगे आप सलाह पार्टी में, संगठन में आप देंगे?
जी जी पहले तो मैं आपके चैनल का और आपके सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि आप मुझे इस संबंध में पूछने यहाँ पर आए हैं। और मैं दूरस्थ प्रदेश उत्तराखंड से यहाँ पर आया हूँ। पार्टी के निर्देशानुसार मुझे झोटवाड़ा विधानसभा जयपुर की मिली है। इसमें सात मंडल आते हैं। सातों मंडलों में मैंने अपने प्रतिदिन काम करके, लोगों से संपर्क करके, पार्टी संगठन के कार्यकर्ताओं से संपर्क करके, जितने मोर्चे प्रकोष्ठ हैं सबसे संपर्क करके, सैनिकों से संपर्क करके, अपने हमारी गढ़वाली समाज के लोग बड़े बड़े संगठन, यहाँ पर दो संगठन हैं, एक कुमाऊं मंडल का जो उत्तरायणी मेला कराते हैं उस संगठन से हमारे गढ़वाल मंडल के लोग भी यहाँ पर हैं, उनके उनके साथ भी अलग बैठक करके सभी लोगों से मैंने अधिकांश लोगों से मिलना जुलना किया है। तो मुझे जो मुझे इस विधानसभा का रुख देखने को मिला है, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष की ये सीट है और हम निश्चित रूप से इस सीट को फतेह कर रहे हैं, जीत रहे हैं। इसके कई कारण हैं। इसमें जो यहाँ पर स्थानीय विधायक हैं हमारे लालचंद जी, उनके द्वारा और जो हमारे युवराज हैं, कांग्रेस सरकार के जो युवा युवराज कहे जाते हैं हमारे राहुल गांधी जी, इन लोगों ने चुनाव के दौरान जो घोषणा पत्र छपवाया था, घोषणा की थी कि हम जैसे सरकार बनेगी तो केवल दस तक की गिनती गिनते रहना और दस तक की गिनती पूरी होते होते हम जो है किसानों का ऋण माफ़ कर देंगे। तो आज पाँच साल पूरे हो गए हैं, लेकिन अभी तक जो है किसानों का ऋण माफ़ नहीं हुआ है। यहाँ पर इन्होंने दूसरी घोषणा की थी आ, अपने विधायक जी ने, तो उन्होंने कहा था कि हम जैसे सरकार में आएंगे तो यहाँ की जो हाई टेंशन लाइन है इनको हम सारी हाई टेंशन लाइन को भूमिगत करेंगे। तो वो भी आज तक एक भी लाइन जो है भूमिगत हुई नहीं है। यहाँ पर जहाँ जहाँ क्षेत्रों में गया तो वहाँ पर सीवरेज की दिक्कत है और सड़कें जो है बहुत बुरी स्थिति में हैं। हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब यहाँ पर थी तो दो सौ पैंतीस किलोमीटर सड़क का निर्माण हुआ था और आज देखने को मिलता है कि नया निर्माण तो हुआ नहीं, लेकिन जो पुरानी सड़कें थी उनका रख रखाव भी नहीं कर पा रही सरकार। तो ऐसी सरकार को इस समय यहाँ की जनता जो है बहुत बुरी बुरी तरीके से जो है नकार रही है और चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहाँ पर दोबारा आ जाए। तो यहाँ पर मैंने लोगों का मन देखा है कि इस समय जो है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने वाले हैं और मैं आ, आपके माध्यम से समस्त जनता को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में ये सीट आने वाली है, ऐसा मुझे लगा है।
जी आ, सर, एक चीज़ और आपसे पूछना चाहेंगे कि आ, कोई सी भी पार्टी हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो या अन्य कोई पार्टी हो, हर विधानसभा क्षेत्र से कहीं ना कहीं दो से चार उम्मीदवार आते ही आते हैं। तो बीजेपी से क्या लगता है आपको कि कौन सबसे मजबूत उम्मीदवार झोटवाड़ा से आ रहा है बीजेपी के लिए?
ऐसा अभी हम लोगों को केवल संगठन के काम को देखने को लिए भेजा गया है, ऐसा उम्मीदवारों का चयन का कोई हमारे पास कोई मानक नहीं है और जो हाई कमान तय करेगा उसी पे चुनाव लड़ा जाएगा। हमारा प्रत्याशी कमल का फूल है, उसके लिए हम सब लोग काम कर रहे हैं।
जी सर, एक आखिरी सवाल और ये है कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और राजस्थान की हम बात करें या देश के किसी भी अन्य राज्य की बात करें, हमेशा वहाँ पर ये चलन देखा गया था कि एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, या वहाँ पे पार्टियाँ बदलती थी। लेकिन उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनावी नतीजों ने ये बात गलत साबित कर दी कि अगर आप अनुशासनात्मक ढंग से अगर आप काम कर रहे हैं, तमाम कार्यकर्ता अगर डिसिप्लिन्ड है तो चलन चेंज हो सकते हैं। राजस्थान में आपको क्या लगता है कि ये चलन चेंज होगा?
मैं समझता हूं कि इस बार निश्चित रूप से परिवर्तन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार हंड्रेड परसेंट बनने वाली है।
ये थे हमारे साथ Raj Kumar Pori जी। इनका साफ तौर पर ये कहना है कि झोटवाड़ा विधानसभा का जो इन्होंने सर्वे करा है, तमाम परेशानियां जो जनता से इन्होंने जानी है, ये उनका फीडबैक ये अपने पार्टी में, अपने संगठन में देंगे। और साफ तौर पर इन्होंने कहा विधानसभा चुनाव के नतीजों के ऊपर अब की बार राजस्थान की जनता परिवर्तन की मांग कर रही है और अब की बार कांग्रेस नहीं बल्कि बीजेपी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी और एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस का भी चलन तोड़ेगी। सहयोगी कैमरामैन लव कुमार के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, जयपुर।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.